नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel GS by Niraj sir में। Ltgrade की जॉब आने वाली है तो बहुत जल्द Ltgrade का नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाएगा। क्यों ना हम लोग Ltgrade की कुछ खास बातें जान लें। Ltgrade में आप लोग जानते हैं एक पेपर जीएस का होगा और जीएस से तीस प्रश्न पूछे जाएंगे। अभी लेटेस्ट में जीआईसी प्रवक्ता की भर्ती हुई थी, उसका पेपर हुआ है। जीआईसी प्रवक्ता जो चौदह सौ समथिंग पदों पे थी उसका पेपर हुआ है, तो उसमें भी जीएस से एक क्वेश्चंस बनता था। जीएस से 40 प्रश्न वहाँ भी एक पेपर में पूछा गया है। तो 40 क्वेश्चनों का सेट है, उसे हम लोग सॉल्व करेंगे और एलटी वाली भर्ती के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो प्राविधिक कला वाले भी ध्यान दें, उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है। अगर वो लोग बीएड धारक भी हैं साथ में तो उनके लिए बेनिफिट अवश्य हो जाएगा। आज के सेशन में हम लोग क्वेश्चंस देखेंगे। 40 क्वेश्चंस पूछे गए थे, 40 का आंसर देखेंगे। पहला क्वेश्चन पूछा गया था, यूपी का नोएडा शहर मार्च 2020 में जीडीपी और प्रति व्यक्ति आय दोनों के मामले में शीर्ष पे रहा। क्वेश्चन यही पूछा गया, मार्च 2020 में जीडीपी और प्रति व्यक्ति आय के मामले में कौन सा शहर उत्तर प्रदेश का शीर्ष पे रहा है? तो था नोएडा शहर। नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन पूछा गया, अठारह सौ उनतीस में अंग्रेजों के विरुद्ध जो खासी जयंतिया विद्रोह था उसका नेतृत्व किसने किया था? तो उसका जो नेतृत्व है तिरोत सिंह के द्वारा किया गया था। तिरोत सिंह, तिरोत सिंह, तिरोत सिंह के द्वारा खासी जनजाति का जो है विद्रोह हुआ था, अठारह सौ उनतीस में हुआ था, उसका नेतृत्व तिरोत सिंह जी ने किया था। क्वेश्चन नंबर तीन पूछा गया है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में सम्मिलित होने के लिए सुभाष चंद्र बोस को चित्तरंजन दास और गांधी जी ने प्रेरित किया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में मिलाने के लिए सुभाष चंद्र बोस को कौन-कौन न्योता देने के लिए गया था? तो चित्तरंजन दास और गांधी जी। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, चाहे वो लोअर पीसीएस का मेंस लगा हो या फिर समीक्षा अधिकारी का पेपर हो या फिर शिक्षक भर्ती हो, सभी में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर चार की बात करते हैं, भारत निर्माण योजना का संघटक नहीं है। चार ऑप्शंस दिए गए थे, भारत निर्माण योजना का संगठक नहीं है पूछा गया था। ग्रामीण उद्योग उसमें था जो कि भारत निर्माण योजना का संगठक नहीं है। क्वेश्चन नंबर पाँच की बात करते हैं, भूमध्य रेखा नहीं गुजरती है। टोटल चौदह देशों से गुजरती है भूमध्य रेखा, ध्यान रखना है। उसमें से जाम्बिया देश ऐसा है जो ऑप्शन में दिया गया था, उससे भूमध्य रेखा कभी नहीं गुजरती है। राइट आंसर जाम्बिया था उसमें। क्वेश्चन नंबर छः, लवण सहिष्णु फसल कौन सा है? तो लवण सहिष्णु जो फसल है वो मूल रूप से खरबूजा है, जो कि सबसे ज़्यादा बलुआ वाले क्षेत्र में पाया जाता है। जितने भी रेतीले क्षेत्र हैं वहाँ पे खरबूजा पाया जाता है। नदी के किनारों में सबसे ज़्यादा पाया जाता है, जो कि जरीफ की फसल है। क्वेश्चन नंबर सात पूछा गया, कन्नौज पे जब मोहम्मद गजनवी का आक्रमण हुआ था तब वहाँ का शासक कौन था? तो कन्नौज पे जब मोहम्मद गजनवी ने आक्रमण किया उस टाइम कन्नौज का शासक राज्यपाल था, राज्यपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आठ की बात करते हैं, भारत में म्यूचुअल फंड को जो है सेबी द्वारा विनियोजित किया जाता है। क्वेश्चन को इतना घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछा गया था कि अक्सर लोग कंफ्यूज हुए हैं और इसको गलत करके आए हैं। लेकिन जो भारत में म्यूचुअल फंड है, यानी इकोनॉमी का यह क्वेश्चन है, म्यूचुअल फंड को कंट्रोल करने का काम कौन करता है? तो सेबी करता है। Central Excise Board of India, Central Excise Board of India. Next question number नौ पूछा गया था, राज्यसभा में सदस्यों की संख्या से कौन सा बेमेल है? तो जो असम वाला ऑप्शन दिया गया था, यहाँ पे छः दिया गया था, तो असम वाला ही बेमेल हो जाएगा, क्योंकि असम में राज्यसभा सदस्यों की संख्या टोटल सात है, ध्यान रखना है। छत्तीसगढ़ में पाँच है, हिमाचल में तीन है, उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा इकतीस है, ठीक है, तो असम वाले में सात होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दस की अगर बात करते हैं, पूछा गया है बैंकों में उपभोक्ता सेवाओं में सुधार का सुझाव देने के लिए गोईरोपिया समिति का गठन किया गया था। तो बैंकों में जो है उपभोक्ता सेवाओं को और अच्छा कैसे बनाया जाए, उसके लिए गोईरोपिया समिति ने अपना सुझाव पेश किया था और कुछ हद तक ये माना भी किया था। नेक्स्ट, सौर ऊर्जा का कारण क्या है? तो नाभिकीय संलयन है बेटा, संलयन प्रतिक्रिया वहाँ कहा गया था, ऑप्शन में था, तो संलयन प्रक्रिया हो जाएगा सौर ऊर्जा का मुख्य कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बारह की बात करते हैं, पूछा गया है फसल जो है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना कब शुरू की गई थी? 2016 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा स्टार्ट की गई थी पीएम फसल बीमा योजना। नेक्स्ट, आरबीआई के चौदहवें बैंकों पे जुलाई 2021 में नियमों का उल्लंघन करने का जुर्माना लगाया था। ये पूछा गया था टोटल कितने बैंकों पे, टोटल 14 बैंकों पे जुर्माना लगाया गया है, कुछ करोड़ का लगाया गया था। ये जुलाई 2021 का डाटा था, लेटेस्ट का करंट अफेयर्स पूछ लिया गया। आरबीआई जो कि केंद्रित बैंक है, ठीक है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, उसके द्वारा 14 बैंकों पे टोटल जुर्माने लगाए गए हैं जुलाई 2021 में। क्वेश्चन नंबर 14 में पूछा गया है विषम बताओ, चार ऑप्शंस दिए गए हैं। रीजनिंग का भी क्वेश्चन हो सकता है, साथ ही साथ साइंस का भी हो सकता है, रीजनिंग इसे माना जाएगा। मृत्यु, रोग, अंगूर, शराब, दूध, मक्खन, पानी, ऑक्सीजन। पानी में ऑक्सीजन पाया जाता है, दूध में मक्खन पाया जाता है, अंगूर से शराब बनाया जाता है, यानी अंगूर में शराब की मात्रा होती है, लेकिन मृत्यु में रोग ऐसा कोई कारण नहीं है, इसलिए यहाँ विषम हमें लग रहा है, ये वाला ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह पूछा गया, यूपी में मयूर संरक्षण केंद्र कहाँ पे स्थित है? तो यूपी में जो मयूर संरक्षण केंद्र खोला गया है ये यूपी के वर्तमान सीएम योगी आदित्यनाथ के द्वारा मथुरा में स्थापित किया गया है। मथुरा इसका राइट आंसर है, मथुरा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सोलह की तरफ बढ़ते हैं, पूछा गया है वर्ष 2021-22 के संघीय बजट प्रस्ताव जो है कितने स्तंभों पे आधारित था? ये पूछा गया था। छह खंडों पे आधारित था। छह में से कौन सा एक था जो नहीं था? ऑप्शन चार दिए गए थे, जिसमें तीन जो है ये छह स्तंभों में थे, लेकिन एक ऐसा था जो कि गांव की अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ीकरण, ये उस ऑप्शन में नहीं था, यही गलत था। गांव की अर्थव्यवस्था का सुदृढ़ीकरण करना जो है ये 2021-22 की अर्थव्यवस्था में संघीय बजट में शामिल नहीं हुआ था।
क्वेश्चन नंबर सत्रह पूछा गया, जीएसटी परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? तो बेटा जो जीएसटी परिषद है इसका अध्यक्ष जो होगा वो वित्त मंत्री होगा, सदैव फाइनेंस मिनिस्टर ही होता है। भारत सरकार का वित्त मंत्री जो है जीएसटी परिषद का अध्यक्ष होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अट्ठारह पूछा गया था, ग्राफ से क्वेश्चन पूछ लिया गया पाई चार्ट से, अस्सी उनतीस चौदह छः छब्बीस नौ चार, अगला स्टेप क्या होगा? तो इसका राइट आंसर बीस होगा। सॉल्व करने पे आप लोग लगा पाएंगे कि बीस इसका राइट आंसर बन रहा है, ठीक है। नेक्स्ट, हड़प्पीय पुरा स्थल जो है बनावली हरियाणा के किस नदी पे स्थित है? ये क्वेश्चन जो बनावली है इंपॉर्टेंट है प्राविधिक कला वालों के लिए भी और टीजीटी पीजीटी कला वालों के लिए भी, साथ ही साथ वनडे एंट्रेंस की तैयारी करने वालों के लिए भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जो हड़प्पीय पुरा स्थल है ये बनावली कहाँ पे पाया जाता है? हरियाणा में पाया जाता है। किस नदी पे है? तो ये रंगोई नदी पे है, रंगोई नदी, ठीक है, रंगोई नदी पे हड़प्पीय पुरा स्थल बनावली है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बीस पूछा गया, यूपी का प्रमुख उद्योग नहीं है। चार ऑप्शंस दिए गए, प्रमुख उद्योग नहीं है छांटना है। तो सीमेंट उत्तर प्रदेश में बनाया जाता है, चीनी भी उत्तर प्रदेश में बनाई जाती है, कपड़ा का निर्माण भी उत्तर प्रदेश में होता है, लेकिन जो ऑटोमोबाइल सेक्टर है इसका निर्माण उत्तर प्रदेश में बहुत कम मात्रा में यानी ना के बराबर होता है। तो ऑटोमोबाइल सेक्टर इसका राइट आंसर हो जाएगा जो कि नहीं है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस पूछा गया, कौन हड़प्पीय पुरास्थल यूपी में नहीं है? चार ऑप्शंस दिए गए। ऐसा एक स्थल जो कि हड़प्पा कालीन है और उत्तर प्रदेश में नहीं है वो है देसलपुर। देसलपुर मूल रूप से गुजरात में पड़ता है। देसलपुर ध्यान रखना है, देसलपुर। मांडी भी उत्तर प्रदेश का हिस्सा है, आलमगीर भी जो है उत्तर प्रदेश का हिस्सा है और हुलास भी उत्तर प्रदेश का ही हिस्सा है जो कि हड़प्पा कालीन पुरास्थल है, लेकिन जो है देसलपुर गुजरात का हिस्सा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बाईस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा गया, खनिज और खदान से संबंधित क्वेश्चन है, अक्सर लोग इसे गलत करके आए हैं। जो लौह अयस्क है इरा सॉरी इटाबीरा में पाया जाता है, इटाबीरा इसकी खदान है लौह अयस्क के लिए। मैंगनीज के लिए कौन फेमस है? चियातुरा जो है ये मैंगनीज के लिए फेमस है और तांबा के लिए सबसे ज़्यादा सिडबरी फेमस है। सिडबरी, ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है, सिडबरी। बॉक्साइट के लिए बाइप, बाइप जो है ये खदान का नाम है, बॉक्साइट के लिए सबसे ज़्यादा फेमस है, लेकिन तांबा के लिए जो फेमस है वो सिडबरी है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत बार रिपीट हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तेईस पूछा गया, बाणभट्ट ने जो हरिश्चरित्र की रचना की थी उसमें बृहद्रथ मौर्यकालीन शासक का उल्लेख किया गया था। तो बृहद्रथ मौर्यकालीन जो शासक है इसके बारे में क्वेश्चन पूछा गया कि बाणभट्ट ने जो हर्षचरित्र लिखा है उसमें किस शासक का उल्लेख है, तो बृहद्रथ है, बृहद्रथ राइट आंसर था। क्वेश्चन नंबर चौबीस पूछा गया, यूपी का लोक नृत्य है, यूपी का लोक नृत्य है, चार ऑप्शंस दिए गए, इसमें पूछा गया था यूपी का लोक नृत्य है, तो सिम्बो, घोडो, मोडनी, जैता। जैता जो है कुछ जनजातीय क्षेत्रों में उत्तर प्रदेश में मनाया जाता है, लेकिन मोडनी, घोड़ा और जो सिम्बे हैं ये मूल रूप से उत्तर प्रदेश में नहीं मनाए जाने वाले लोक नृत्य हैं, तो जैता इसका राइट आंसर है।
क्वेश्चन नंबर 25 की तरफ बढ़ते हैं। पूछा गया है गुप्तकालीन मंदिरों में से कौन सा यूपी में अवस्थित है। चार ऑप्शंस दिए गए हैं। दशावतार मंदिर देवगढ़ का दशावतार मंदिर जो है ये गुप्तकालीन मंदिर है, उत्तर प्रदेश में पाया जाता है। उत्तर प्रदेश का एग्जाम था इसलिए यूपी स्पेशल लगभग 6 से 7 क्वेश्चंस पूछ लिए गए। अब सोचो आप 40 क्वेश्चनों का सेट है, उसमें से 6 से 7 प्रश्न यूपी स्पेशल, यानी पार्टिसिपेशन लगभग 18 से 20 परसेंट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 26 पूछा गया राज्य के नीति निर्देशक तत्व। संविधान से बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा गया। नीति निर्देशक तत्वों का कौन सा अनुच्छेद जो है वो राज्य को निर्देशित करता है कि वह अपने उद्योगों को प्रतिबंध में कामगारों की सहभागिता सुनिश्चित करें। तो उद्योगों में प्रबंधनों के कामगारों की जो सहभागिता है उसको सुनिश्चित करने के लिए 43 ए चलाया जा रहा है। अनुच्छेद 43 ए ऐसा कार्य कर रहा है जो कि नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 27 पूछा गया है यूपी में विधान परिषद जो है वो वित्तीय विधेयक को कितने दिनों तक लंबित कर सकता है यानी रोक सकता है। तो उत्तर प्रदेश का जो विधान परिषद है, विधान परिषद उत्तर प्रदेश में है, आप लोग जानते हैं, तो जो वित्तीय विधेयक है उसको मैक्सिमम 14 दिनों के लिए, राज्यसभा भी 14 दिनों के लिए रोक सकती है। ऐसे ही उत्तर प्रदेश में जो विधान परिषद है जिसे हम लोग उच्च सदन के नाम से जानते हैं, जो कभी भंग नहीं होता है, वो 14 दिनों तक वित्तीय विधेयक को रोक सकता है। इसका राइट आंसर 14 है। क्वेश्चन नंबर 28 पूछा गया है पारिस्थितिकीय तंत्र की अवधारणा सबसे पहले किसने दी थी। तो एजी ट्रांसले साहब ने सबसे पहले पारिस्थितिकीय तंत्र की अवधारणा को दिया है। एजी ट्रांसले इसका राइट आंसर है। पारिस्थितिकीय तंत्र की अवधारणा सबसे पहले किसने दी, तो AG Tansley, AC Tansley, AG Tansley इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 29 की बात करते हैं। पूछा गया है दिल्ली के किस सुल्तान ने अवमानवीय दंड देना बंद कर दिया था। तो अमानवीय जो दंड है वो मूल रूप से दिल्ली के फिरोज शाह तुगलक सुल्तान ने देना बंद कर दिया था। इसका राइट आंसर है Firoz Shah Tughlaq, Tughlaq. Next question number तीस पूछा गया, भारतीय संविधान के अनुसार यूपी में महाधिवक्ता की नियुक्ति किस आर्टिकल के तहत की जाएगी। अब चाहे बेटा यहाँ उत्तर प्रदेश पूछ लेता, यूपी का चुनाव है इसलिए उत्तर प्रदेश पूछ लिया। अगर बिहार का चुनाव होता, मध्य प्रदेश का चुनाव होता, झारखंड का होता या झारखंड राज्य की परीक्षाएं होती तो वहाँ पे झारखंड नाम दे देता। लेकिन महाधिवक्ता की जो नियुक्ति है उत्तर प्रदेश में या अदर स्टेट में वो आर्टिकल 165 में है। आर्टिकल यानी अनुच्छेद 165 में महाधिवक्ता से संबंधित दिशा निर्देश दिए गए हैं। राइट आंसर 165 था। क्वेश्चन नंबर इकतीस की अगर बात करते हैं, पूछा गया है असमानता वायरस यानी वैश्विक रिपोर्ट 2021 प्रकाशित की गई। तो ऑक्सफैम के द्वारा जो है असमानता वायरस नामक एक वैश्विक रिपोर्ट है 2021, उसे प्रकाशित की गई है ऑक्सफैम के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बत्तीस की बात करते हैं, ताप विद्युत गृह पूछा गया और राज्य पूछे गए। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना है। जैसे कि बाढ़ जो है ये विद्युत ग्रह का नाम है और ये कहाँ पे पड़ता है? बिहार में है। ऐसे लारा जो है ये छत्तीसगढ़ में पाया जाता है, कुंडली जो है ये कर्नाटका में पाया जाता है और गाडवारा जो है ये आंध्र प्रदेश में पाया जाता है। तो सुमेलित नहीं है, गाडवारा आंध्र प्रदेश में बिल्कुल नहीं पाया जाता बेटा। कुंडली जो है ये कर्नाटका में पाया जाता है, लारा छत्तीसगढ़ में पाया जाता है, जबकि बाढ़ जो है ये बिहार में पाया जाता है। ये ताप विद्युत ग्रह के नाम है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तैंतीस पूछा गया है, मौलिक कर्तव्यों को भारतीय संविधान में बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया, आप लोग जानते हैं। बयालीसवें संविधान संशोधन कब हुआ? तो 1976 में हुआ। किसकी समिति की सिफारिश पे ये जोड़ा गया मौलिक कर्तव्य? तो मौलिक कर्तव्य सरदार स्वर्ण सिंह की समिति एक बनी थी, स्वर्ण सिंह समिति, उन्हीं के सिफारिश पे बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा मौलिक कर्तव्य को भारतीय संविधान में जोड़ लिया गया। मौलिक कर्तव्य को स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पे जोड़ा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौंतीस पूछा गया, पहला मुगल बादशाह जो अंग्रेजों का पेंशन भोगी बना। तो अंग्रेजों का पेंशन भोगी बनने वाला पहला मुगल बादशाह जो है वो शाह आलम सेकंड है। शाह आलम सेकंड है अंग्रेजों का पेंशन भोगी बनने वाला पहला मुगल बादशाह, पहला मुगल बादशाह Shah Alam second. Next question number पैंतीस पूछा गया, बारहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष। अब सोच लो पंद्रहवें क्रम का चल रहा है, एन के सिंह पंद्रहवें के हैं, एन के सिंह, ठीक है, एन के सिंह पंद्रहवें क्रम के वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं। बारहवें का पूछ लिया गया, सी रंगराजन इसके राइट आंसर हैं, C Rangarajan, C Rangarajan. Next question number छत्तीस पूछा गया, भारत में कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का यूपी का परसेंटेज बताना है। भौगोलिक क्षेत्रफल में बताना है कि पूरे भारत के भौगोलिक क्षेत्रफल का उत्तर प्रदेश कितना छकाया हुआ है। तो सात दशमलव तीन तीन परसेंट जो है हिस्सा कवर किया हो अकेला उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सैंतीस पूछा गया, यूपी में कौन सी जनजाति जनपद वाराणसी में नहीं पाई जाती है? बहुत ही जटिल क्वेश्चन पूछ लिया गया, वाराणसी जनपद में कौन सी जनजाति नहीं पाई जाती? ऑप्शंस दिए गए थे गोंड, खरवाल, सहरिया, चेरो। बहुत ढंग से जो डीप अध्ययन किया है उत्तर प्रदेश स्पेशल का, वही इसका राइट आंसर दे सकता है। खरवाल भी इसका राइट आंसर हो सकता है, चेरो भी हो सकता है। हमें लग रहा है इसका राइट आंसर जो है चेरो है। आप लोगों को क्या लग रहा है कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं। क्वेश्चन नंबर अड़तीस की अगर बात करते हैं, पूछा गया है खड़ी फसल की कटाई करने के लिए सबसे पहले अगली फसल की बुआई करना क्या कहलाता है? तो वो एक खेती का प्रकार है जिसे हम लोग रिले खेती के नाम से जानते हैं। रिले खेती, रिले खेती में एक फसल लगी होती है, दूसरी की बुआई बीच में कर दी जाती है, उस प्रकार की खेती को रिले खेती के नाम से जानते हैं। उनतालीस नंबर क्वेश्चन में पूछा गया किस क्षेत्र में मोटे अनाज वाली फसलें उगाई जाती हैं? तो मोटे अनाज में बाजरा हो गया, चरी हो गया, या फिर मोटे अनाज और आते हैं, वो जो थोड़ा ऊंचा वाला क्षेत्र है, ठीक है, ऊंचाई वाले क्षेत्रों में सबसे ज़्यादा मोटे अनाज पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चालीस, लास्ट क्वेश्चन था, पूछा गया है मध्यकाल में यूपी के किस जनपद को शिक्षा का केंद्र होने के नाते सिराजे हिंद, मंडे एंट्रेंस में क्वेश्चन सीधा पूछा जाता है, सिराजे हिंद नाम से उपाधि किसे प्राप्त है, तो वो हो जाता है जौनपुर। और जौनपुर से आप लोग जानते हैं क्वेश्चन अक्सर बनता है कि इसके नाम पे है या सिराजे हिंद का उपनाम किसे है या शिक्षा का जो सबसे अग्रणी था मध्यकाल में उसे कहा जाता है सिराजे हिंद, जौनपुर के नाम से फेमस है। इसका राइट आंसर जौनपुर था। चालीस क्वेश्चंस थे, कितने क्वेश्चंस आप लोग सही सही जानते थे कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं। अगर चैनल के साथ पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिले और आप चैनल का भरपूर लाभ ले सकें, क्योंकि चैनल के माध्यम से बहुत सारी वनडे एंट्रेंस की तैयारियाँ फ्री ऑफ कॉस्ट कराई जाती हैं। मिलते हैं नेक्स्ट सेगमेंट में, तब तक के लिए जय हिंद।